अगर आपके Blogger website है तो उसके अंदर कभी ना कभी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आपको दिखने को मिल सकते हैं आपके Google Search Console के ऊपर। तो देखो भाई, इस बारे में हमने जितने सीखे हैं आज तक अपने आठ साल के यूट्यूब और ब्लॉगिंग एक्सपीरियंस के अंदर, तो वो सारे चीज़ ना हम अपने ये जो प्लेलिस्ट आपको दिखने के लिए मिल रहे हैं इन सारे प्लेलिस्ट के ऊपर बताते हैं। और ये जो blogger search console error fix ये अलग प्लेलिस्ट है, इसके अंदर आपको ये जितने भी एरर आते हैं इसके बारे में हम जो सीखते जाते हैं, हम जो अपने website के अंदर इम्प्लीमेंट करते हैं वो सारे चीज़ आपके साथ शेयर करते हैं। जितने भी रिजल्ट मिलते हैं, जैसे कि ये दोनों का रिजल्ट सही सही ये फिक्स हो चुका था और ये वाला भी हमने लगाए हैं फिक्स के लिए, तो ऐसे आपके साथ शेयर करते हैं। मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करना ताकि आपके लिए वैल्यूएबल कंटेंट हम बना पाए। अब देखिए आज का जो वीडियो है, बेसिकली आज हम बात करने वाले हैं Redirect Error के बारे में। Redirect Error यहाँ पे बहुत सारा चीज़ों की वजह से आते हैं, तो बेसिक चीज़ बताएंगे, मतलब उतना घुमा के कोई फायदा नहीं है। यहाँ पे देखिए गाइस एक URL हमारा बन चुके हैं, तो हमारा इफेक्टेड पेज एक है, आपके केस में हो सकते हैं यहाँ पे ज़्यादा पेज रहे, लेकिन गाइस यहाँ पे कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। हमेशा की तरह यहाँ पे आपकी URL नहीं आएंगे। Redirect Error कुछ कुछ केस में आपको URL बन जाते हैं नए नए, तो उस URL के ऊपर भी Redirect Error आ जाते हैं। तो सबसे पहली काम तो यहाँ पे आपके URL को चेक कर लेना है। एक तो आप यहाँ पे व्यू कर सकते हैं, नए टैब के ऊपर ओपन कर सकते हैं, एंड यहाँ पे ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर अगर प्रॉब्लम देखने को मिलते हैं कि आपके article जितना लंबा आपने लिखा था उतना लंबा ही दिखा रहे हैं, या फिर कोई और चीज़ मिसिंग है आपको ऐसा लग रहा है, तो वो एक प्रॉब्लम आप ढूंढ सकते हैं। अगर आप ढूंढ नहीं पा रहे तो आप इंस्पेक्ट कर सकते हैं URL को, एंड यहाँ पे आपको एक्चुअल नज़र आएंगे आखिरकार इसके अंदर प्रॉब्लम क्या आ रहा है। देखिए यहाँ पर पेज फेच के अंदर आपको दिखा रहा है Redirect Error, और ये लास्ट क्राउल की गई थी अगस्त के पंद्रह तारीख को, ठीक है। तो बेसिकली आप यहाँ पे एक बार टेस्ट लाइव URL के ऊपर क्लिक करके इसको टेस्ट कर लेना कि इसके ऊपर आपको ये जो URL है ये ठीक ठाक तरीके से फिलहाल काम कर रहे हैं या फिर इसके अंदर और भी कोई एरर आ रहा है। उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ ये कैसे फिक्स होगा। बहुत ही ईजी मेथड है भाई, बहुत ही सिंपल। मैंने अपने website के ऊपर, मतलब अलग website के ऊपर ऐसे Redirect Error को फिक्स करके रखा हुआ है, तो आप भी वो ट्राई कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर पेज एबिलिटी सब कुछ ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ये लास्ट क्राउल टाइम आज का यहाँ पर दिखा रहे हैं, मतलब आज अगर अगस्त के बाद यहाँ पर आज क्राउल किए हैं तो आज इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया। यहाँ पर देखिए सब कुछ ठीक है। अब देखिए भाई एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा, ये टिप्स है आपके लिए, बिल्कुल टिप्स है, आप क्या कर सकते हो। अब देखिए भाई एक चीज़ आपको समझना है, यहाँ पर ये जो Redirect Error है ये अलग होते हैं और पेज विथ redirect ये अलग होते हैं, लेकिन लगभग ये दोनों सेम ही है और दोनों एक दूसरे से लगभग मिला हुआ है। अब मैंने आज तक जितना देखा है पुराने दिनों पर जिस तरीके से फिक्स किया है उसी से कुछ रिलेटेड बात मैं करूंगा। अगर आप उसको फॉलो करते हो तो I hope आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। देखिए भाई सबसे पहले तो आपको ये URL जो होते हैं ये ध्यान में रखना है। आपके ये URL अगर आपके मेन पोस्ट का URL है, मतलब आपके यहाँ पे जो URL दिखा रहा है, जिस URL के ऊपर redirect का एरर आ रहा है, क्या ये URL आपके ओरिजिनल पोस्ट के URL के हुबहू मैच करते हैं? ये आपको जरूर एक बार टेस्ट करके देखना है। अगर मैच कर रहे हैं तो उस केस पर आप एक काम कर सकते हैं, आप ना अपने URL को कॉपी कर लेना यहाँ से एंड गूगल के ऊपर जाना, URL redirect checker करके आप लोगों को टाइप करना है। यहाँ पे बहुत सारा website आएंगे, आपको एक website के ऊपर जाना है एंड यहाँ पे आपके URL को पेस्ट कर देना है। और ये जो यूजर एजेंट है यहाँ पे ना आपको गूगल बॉट को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर देखिए गूगल मोबाइल स्मार्टफोन या फिर गूगल बॉट आप चाहते हैं तो यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हैं। अब एनालिसिस के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर अगर सारे चीज ग्रीन दिखा रहे हैं तो इसका मतलब अब तक कोई भी अभी प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो उसके पर आप यहाँ तक आके ना इसको टेस्ट करने के बाद वैलिड कर सकते हो। अगर आपके क्राउल बहुत पहले हो चुका था तो उसके बाद ही ये चीज करना। और दूसरी चीज दूसरी चीज ये है, अगर आपके URL यहाँ पे अलग होंगे, मतलब आपके मेन पोस्ट के जो URL है इनसे मैच नहीं कर रहे हैं, तो उस केस पर आप इस URL को कॉपी कर लेना एंड कॉपी करने के बाद आप जाना अपने Blogger के सेटिंग्स के ऊपर। यहाँ पे आने के बाद आपको यहाँ पे रिडायरेक्शन दिखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो custom 404 error and redirects, इसके बगल में कस्टम Redirects दिखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पे क्लिक कर देना है, ऐड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे वो URL आपको देना है जिसके ऊपर प्रॉब्लम आ रहे हैं। अब आपके डोमेन के बाद जो स्लैश रहेंगे इतना आपको डिलीट कर देना है एंड यहाँ तक आपको रखना है। और आपके जो मेन पोस्ट है, मतलब आपके जो मेन URL है उसको कॉपी करना है उस रिगार्डिंग, मतलब वो पोस्ट मेन URL जहाँ पे है, इस पोस्ट का मेन URL जहाँ पे है उसको कॉपी कर लेना है, यहाँ पे उसको डाल देना है और वही सीन यहाँ पे डोमेन के बाद स्लैश तक आपको डिलीट कर देना है। परमानेंट को ऑन कर देना है एंड ओके बटन के ऊपर क्लिक कर देना है, सेव के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे गाइस सेव के ऊपर क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर आपके यहाँ तक काम कंप्लीट हो जाते हैं। अब आप दोबारा यहाँ पे वैलिड एंड फिक्स के ऊपर क्लिक कर सकते हैं या फिर यहाँ पे क्लिक करके आप इसको दोबारा इंस्पेक्ट करके टेस्ट कर सकते हैं। एंड यहाँ पे लाइव टेस्ट करने के बाद ना आप लोग जो है इसको दोबारा रीइंडेक्स के लिए भेज सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमारे केस में ऐसा प्रॉब्लम क्यों आ रहा है, failed redirect error, क्योंकि हमने ना सेम URL को सेम URL के ऊपर redirect कर दी है। आपको दिखाने के लिए इस URL को ही हमने यहाँ से यहाँ तक इस URL को इसी URL के ऊपर redirect की है। अब इसको हमें डिलीट करना होगा, नहीं तो ऐसे प्रॉब्लम आएंगे। तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे, डिलीट कर देंगे, सेव कर देंगे। एंड अब देखना यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे तो ऐसा प्रॉब्लम अब दोबारा नहीं आएंगे। हमने यहाँ पे रिफ्रेश के लगा दी है, मतलब टेस्टिंग लाइव URL कर दी है। एंड जैसे हमारे सामने डेटा आ जाते हैं उसके बाद आप लोग समझ पाओगे यहाँ पे हमारे सामने और कोई प्रॉब्लम दिखने को नहीं मिलेंगे। तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर अब प्रॉब्लम मुझे लगते हैं, हाँ अब देखो अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। तो इसी तरीके से काम करना है गाइस, छोटा मोटा गलती से आपके यहाँ पे एरर फिक्स नहीं होने वाला, आपको सही तरीके से करना है। जितने भी चीज़ आप लोग करोगे वो आपको देखना है कि भाई हाँ ठीक ठाक काम हो रहा है। और एक चीज़ मैंने देखा था, ये कोई नहीं बताएगा और ये उतना अहम है भी या नहीं ये मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने देखा है, इसी वजह से मैं आपको याद दिलाता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम जो थर्ड पार्टी लिंक लगाते हैं ना, तो इसकी वजह से कभी कभार redirect की एरर आते हैं। मैंने देखा है कि ज़्यादातर जिस पेज के ऊपर मेरा थर्ड पार्टी लिंक रहते हैं, जहाँ पे बटन रहते हैं, लोग redirect होते हैं दूसरे पेज के ऊपर, तो वहीं पे ऐसे एरर दिखने को मुझे ज़्यादातर केस में मिले हैं। लेकिन मैं आपको हंड्रेड परसेंट दावे के साथ ये नहीं कह सकता हूँ कि इसी के वजह से आपके ऐसे प्रॉब्लम आ रहे हैं। तो आप हो सके तो एक बार लिंक को रिमूव करके देख लेना, क्योंकि मैंने देखा है मेरा पोस्ट के अंदर ऐसा प्रॉब्लम लिंक की वजह से आते हैं। तो देखो गाइस, यहाँ पर PC grabber जो चैनल है, यहाँ पर ना हम अपने आठ साल के यूट्यूबर ब्लॉगिंग से जितने भी सीखे हैं वो ही चीज़ आपको बताते हैं, ताकि आप लोग अगर बिगिनर है तो आपको कुछ काम पे आ पाए। मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करना, ताकि इन फ्यूचर ऐसे कंटेंट आपके साथ हम शेयर कर पाए। कमेंट करके हमें बता सकते हैं अगर आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम आ रहा है, कोई भी टॉपिक के ऊपर आप डेडिकेटेड वीडियो चाहते हैं, हम ज़रूर उस टॉपिक को कवर करने की कोशिश करेंगे। PC grabber टीम कभी भी आपसे आपके personal information like O T P, email address, bank details, phone number कुछ नहीं मांगते हैं। ऐसा चीज़ कभी भी हमारे ईमेल पे या फिर वीडियो के कमेंट पे मत डाला करिए।